हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Indrajit Khandekar, नमस्कार। हम आज बात करने जा रहे हैं हस्तमैथुन यानी masturbation के बारे में, जो कि बच्चों और बड़ों के जीवन का एक महत्वपूर्ण पहलू है। आपका बच्चा जो कि पढाई और बाकी सब बातों में पहले से अच्छा है, वो अचानक उम्र 10 या 11 साल का होने के बाद सहमासा और बैचेन नजर आता है और पढाई और दैनिक कार्य से उसका मन कभी-कभी विचलित होता है। क्या यह हस्तमैथुन से संबंधित घटनाओं के कारण तो नहीं है? हस्तमैथुन से आने वाली यौन अपराध की भावना यानी कि Sexual Guilt और यौन शर्म यानी कि sexual shame क्या आपके लडके और लडकियो के भविष्य पे बुरा या विपरीत असर तो नहीं कर रही? बच्चों में होने वाले हस्तमैथुन से संबंधित लैंगिक बदलाव और लैंगिक क्रियाओं के बारे में माता-पिता का अज्ञान आपके बच्चों को सेक्स या यौन रोगी तो नहीं बना रहा है? इस सेक्स शिक्षा Parentingtips series के एपिसोड 3 से 9 में हम लडके और लडकियों के हस्तमैथुन, हस्तमैथुन कितनी बार नॉर्मल है, उसके फायदे और उसे गलत तरीके से करने के दुष्परिणाम, हस्तमैथुन न करने के दुष्परिणाम, बच्चों में होने वाले इरेक्शन और इजैकुलेशन यानी कि वीर्यपात, नाइटफॉल, वेट ड्रीम्स आदि के बारे में और इससे संबंधित Parentingtips के बारे में बात करेंगे। इस एपिसोड 3 में हम देखते हैं क्या शिशुओं के द्वारा अपने जननांगों को छूना सामान्य है और हस्तमैथुन क्या है और बच्चे हस्तमैथुन कब से शुरू करते हैं। छोटे बच्चे अपने हाथों से जननांगों को स्पर्श करते रहते हैं। जब कोई बच्चा उसके जननांगों को छूता है तो यह कुछ लोगों को अजीब लग सकता है। वैसे ही जब आप अपने बच्चों को उसके जननांगों को छूते हुए देखते हैं तो आश्चर्य होता है कि क्या यह सामान्य व्यवहार है, खासकर यदि यह आपका पहला बच्चा है। लेकिन यह पूरी तरह से स्वाभाविक और सामान्य है। वे अपने नए शरीर को उसी तरह से खोज रहा है जिस तरह से वे अपनी नाक, पैर, कान और उंगलियों को छूते हैं। बच्चों के व्यवहार की एक विस्तृत श्रृंखला है जो माता-पिता को असहज महसूस करा सकती है। या कुछ चीजें हैं जो एक बच्चा कर सकता है और जो पूरी तरह से सामान्य और प्राकृतिक है, जैसे कि निजी और सार्वजनिक रूप से खुद को छूना, अपने जननांगों को रगड़ने के लिए हाथों या वस्तुओं का उपयोग करना, नग्न होना, दूसरों को अपना जननांग दिखाना, साथियों के जननांगों को तलाशना या छूना। इसलिए इसके बारे में शर्म महसूस न करने की कोशिश करें और जब वे अपने जननांगों को छूते हैं तो अपने बच्चों को कृपया डांटे नहीं। शिशुओं के द्वारा अपने जननांगों को छूना या जननांगों के साथ खेलने पर माता-पिता की प्रतिक्रिया और रवैया क्या होना चाहिए, ये हम आने वाले वीडियो में देखेंगे। अब आते हैं हम लोग हस्तमैथुन यानी masturbation क्या है। इसे हम जननांग की स्व उत्तेजना ऐसा कहते हैं। हस्तमैथुन ऐसी यौन गतिविधि है जिसमें लिंग यानी पेनिस और लड़कियों में भगशेप यानी क्लाइटोरिस नाम के अवयव को यौन सुख यानी कि ऑर्गेज्म के लिए संभोग के अलावा अन्य तरीकों से ज़्यादातर अपने हाथों से उत्तेजित किया जाता है। बचपन से ही बच्चे अपने जननांगों को छूने लगते हैं। शुरू में बच्चे सिर्फ जननांगों को यानी लड़कों में पेनिस और लड़कियों में भगशेप यानी क्लाइटोरिस को छूते हैं, पर इसे हम आमतौर पर हस्तमैथुन नहीं कहते हैं। और फिर धीरे-धीरे ज़्यादातर लड़के पाँच से सात साल की उम्र में लिंग को आगे पीछे करना शुरू करते हैं और लड़कियां क्लाइटोरिस को सहलाना शुरू करती है। सामान्य तौर पे इसे हस्तमैथुन कहा जाता है। बच्चों को शुरुआत में इसके लिए शब्द यानी इस क्रिया को हस्तमैथुन कहते हैं यह पता नहीं होता है। बस यह उनके लिए यह कुछ ऐसी चीज होती है जो वे तब से कर रहे होते हैं जब से उन्हें याद आता है। जैसे जैसे लड़कियां बड़ी होती है वो एक तकिया या अन्य निर्जीव वस्तु लाइक वाइब्रेटर आदि के उपयोग से एक बाथटब या शावर के नल से पानी के जेट द्वारा या अपने पैरों को बंद करके और रॉकिंग द्वारा भगशेप को उत्तेजित करते हुए आपको दिख सकती है। यहाँ से उन्हें समझता है कि जननांगों को छूना अच्छा लगता है और ये सभी बच्चे करते हैं। ऐसे करते करते जब बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तब वे रुक जाते हैं। इसे हम ऑर्गेज्म बोल सकते हैं। जब तक बच्चे 11 या 12 साल के नहीं होते हैं तब तक उनके लिंग से सफ़ेद पानी यानी सीमेन यानी कि वीर्य नहीं निकलता है। फिर अचानक सीमेन या वीर्य बाहर आना शुरू होता है और बच्चे तब पहली बार काफ़ी डर और घबरा जाते हैं। उन्हें समझ में नहीं आता है कि ऐसा क्यों हुआ। हस्तमैथुन और इजैकुलेशन यानी कि वीर्यपात का सही ज्ञान न होने की वजह से इसका विपरीत परिणाम उनके पढ़ाई और दैनंदिन कार्य पे पड़ता है। इसलिए इस दौरान माता-पिता की बच्चों के साथ इस बारे में बातचीत बहुत बहुत ज़रूरी है। माना जाता है कि लगभग सभी लोग यानी स्त्री पुरुष और अन्य एक दूसरे समय में हस्तमैथुन करते हैं। बच्चों के शरीर में परिवर्तन उन्हें यौन उत्तेजना देना शुरू करते हैं और हस्तमैथुन उन उत्तेजना का पता लगाने का एक पूरी तरह से प्राकृतिक और सुरक्षित तरीका है। आपको कभी भी इस बात पर शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। धन्यवाद।